तैंक्स तो ट्रिशार जिजाइन मेरा जो घर बनाने का सपना था उसमें जो इंटिरियर करने का सपना था था तैंक्स तो दाम एंड यह जो हमारा प्रोजेक्ट है वो बेसिकली टर्न की प्रोजेक्स टाइप में आता है सो यहाँ पर सिवील से लेके फिनिशिंग तक सब काम इंक्लूड था यह जो लोकेशन है वो मिदा रोड में जांगिर कॉम्पलेक्स में यह मनोत्री बिल्लिंग सो यह टू बीच के अपार्टमेंट है सो नाव विल कंटिनू विद क्लाइंट टेस्टिमेनियल माइसेल्फ तरुन मैंने एक नया घर खरीदा था और घर खरीदने के बाद मुझे ऐसा लगा कि इसको मैं अपने ड्रीम घर बनाऊ और बनाने के लिए मुझे इसमें बहुत सारा कस्टमाजेशन करना था किस्टमाइजेशन करने के लिए मुझे मैंने बहुत सरे लोकल वेंडर्स के पास गये जहां पर मैंने इंक्वाइरी किया कि अगर मुझे ऐसा बनाना है तो कितना कॉस्टिंग जाएगा और फिर उसके बाद मैंने ऑल लाइन भी सर्च किया जिसमें मैंने स्टार्टिंग में अलमोस्ग साथ शाथ से आठ इंटियएर डिजाइने के साथ मेंने कटक किया उनसे बात किया इसमें से मुझे सब से बेस्ट कोटेशन जो लगा और त्रिशा डिजाइन्स का लगा उनका डिटेल लेवल जो भी इंफॉर्मेशन था आई रिली लाग इट और सिलेक्ट करने के बाद मुझे त्रिशा डिजाइन इसले भी अच्छा लगा क्योंकि एज गैप काफी कम है दोनों लोग काफी एनर् मेरा घर मिल गया था और घर मिलने पर शुरू करते हैं अगर एंट्रेंस से तो वहाँ पर जो मेरा शू रखने का जाओ तो स्टेप में बनाया नोंने इडिस क्लासिक और यह काफी मैच कर रहा है मेरे रिक्वार्मेंट से वहां पर जो उन्होंने एबस्ट पेंटिंग किय अगर लीविंग रूम की बात किया तो मुझे सबसे अच्छा मेरा मंदिर लग रहा है जहां पर उन्होंने एक्रेलिक शीट और स्टेप्स जो उन्होंने दिया प्लस यह बल के साथ जो है काफी इनोवेटिव और काफी यूनीक और नए मॉडन टाइम के लगता है और जो तो मेरा जो भुझे यूनिट का पैनलिंग और साइड राफ्टर जो लगा है उससे मेरे लिविंग रूम का रहनक काफी बढ़ गया तीख और किचर में तो काफी अच्छा लगा टाइल वहां पे और जो लाइट है और जो वहां पे पैंटिंग यॉँ पैंटिंग दिया ह और इन्होंने हमारे लिए मतब बोल कर स्पेशल वाल प्रिपेर किया है जिसमें मैं अपना वासिंग मशीन अलग और फ्रिज अलग रग सकूँ और उन्होंने डिमॉलिश करके जो में वाल था उसको तोड़ के एक हाफ वाल बनाया और उसके भी राफ्टर्स लगाया है वह काफी यूनीक और मॉडर्न लगता है आगे बड़ा जाए तो अगर हम अपने मास्यर बेड्रूम के पास जाए जो हमारा परस्नल प्राइवेट जो मुझे काफी परस्नल अच्छा लगा एंड जो नोने बेड बनाया है वित साइड बोर्स एंड बोर्स तैट इस अलसो वेरी यूनीक और जो नोने मेरे लिए स्टडी टेबल या लाप्टॉप जहां पर में काम करता हूं उसके प्रोफाइल लाइट दिया है तो शेल ब जो महां पर गेस बेडरूम एक अपने आप में ही बहुत यूनीक और बहुत ही वाइब्रेंट बेडरूम है जहां पर दो बड़े-बड़े खीड क्या है फ्रेंग्स विंडियो का उसमें फीलिंग आता है और जो आउटलेट और इनलेट जो हवा का है वेंटिलेशन खाफ दिन में कभी लाइट चालो करने के जरुद नहीं पड़ती इतना रोष्णी आता है बिकॉस आप दोस विंडोस काफी अच्छा है दो विंडों के वज़े से जादा लाइट आ जाती है कि लाइट जरूरत ही नहीं पड़ती है और काफी एनर्जेटिक और कभी ऐसे पॉज करने के लिए मैंने काफी ऑनलाइन सच किया कि मुझे ऐसे ऐसे रिजेंबलन्स में बनाना है क्योंकि बातरूम से ही पदा चलता है कि घर का कैसे आदमी का पहचान उसके जूतेस होते है वैसे बातरूम का पहचान से घर पदा चलता है कि कैसा है तो बातरूम और वाश्रू कोई भी आता है हमारे घर पर एज अगेस्ट दे अलसो लाइक बातरूम और मदब कॉमेंट ऐसा है कि इस अलमुस्ट एक्विवेलेंट कि हम कोई एरपोर्ट पर चले हैं वैसा लगता है इन्होंने जितना भी एक्जिक्यूट किया है जितना भी मेरा रिक्वार्मेंट था अ त्वेसरा यंद उसको जए से मैं अपना सपना पूरा करते हैं थैंक्स तो तुछा देगे झाल झाल